राहूल गांधी के जैपूर आने की कारफर में बदला हुआ है और पहले ग्यारा बच गर 50 मिनट पर जैपूर एयरपोर्ट पहुंचने का कारकरम था फ्लाइड डिले होने के चलते कारकरम में बदला हुआ है अब तीन बचकर तीस मिनट पर चार्टर प्लेंस सिर्जाप हो राएंगे राहूल गांधी राहूल गांधी को रिसीव करने एरपोर्ट पहुंचे थे कॉंग्रिस नीता और राहूल को रिसीव करने पीसीजी चीर गोवन सिंग डोटा सरा नेता ग्रिपा अक्ष्टी कराम जूली सांसत भजनलाल जातव और विधाय कमीन कागजी एरपोर्ट पहुंचे थे लेकिन तीन घंटे लेट होने के चलते एरपोर्ट से वापस लौटे कॉंग्रिस नीता राहूल गांधी के जापोर्ट पहुंचने के कारकश्पम में बदलाव हुआ है पहले ग्यारा बचकर पचास मिनट पर जापोर एकोड पहुंचने वाले थे राहूल गांधी अब चार्टर प्लेन से जापोर आएंगे तीन घंटे का डिले हुआ है आद एक जानकारी के लिए सायोगी सुनील यादव फोल नाइन पर जुड़ गए हैं। आद एक जानकारी मिल रही है कि प्राइवेट जो जेट है उससे करीब साड़े तीन बजे जो है वो जैपूर पहुंचेंगे और जब ग्यारा बच कर पतास पनाद जैपूर एरपोर पर आने का कारेकरम था तो उसको लेकर जैपूर एरपोर पर सुरक्षा व्यवस्ता थी व जैपूर आने का करक्रम है उसमें बदला हुआ है फिलाल के रद हो गया था ग्यारा बच कर पतास पर नहीं आएंगे तो जो तमाम कोंग्रेशी नेता थे वो एरपोर्ट से लोट गए थे उसके बाद धीरे जो राहुल गांदी की जो सुरक्षा इसक्रिशल सुरक्षा उन है तो ब्लोक नहीं किया जा सकता तीन गंटे तक तो यसे में जो वहां से सिक्यूरिटी थी राहुल गांदी की लाल उसको वहां से मिलाव हता दिया गया है उखुद शेक्यूरिटी वाले भी एरपोर्ट से निकल गया है तो अब शाड़े तीन बजे का कारक्रम है वो बता में बदला हुआ है अब तीन बच कर तीस मिनट पर चाटर प्लेन से जैपुर आएंगे राहुल गांदी